नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यूपी एएनएम बानवे बारह भर्ती में। सबसे पहले यहाँ पर एक ज़रूरी सूचना आप सभी के लिए है और उसके बाद कुछ अपडेट यहाँ पर मिली है, हालांकि कंफर्म नहीं है लेकिन बिल्कुल होने के चांस है उसके। लेकिन उसके पहले आपका हमारा प्रयास तब तक निरंतर जारी रहना चाहिए जब तक कि ऑफिशियल नोटिस आ नहीं जाती है। ये हमारा आप सभी से विनम्र आग्रह, निवेदन है, अनुरोध है। सबसे पहले यहाँ पर आप सभी देखिए, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रविवार यानी 18 दिसंबर की दोपहर बाद दो दिवसीय दौरे पर गोरखपुर आएंगे। वह यहां काकोरी ट्रेन एक्शन के बलिदानियों की याद में आयोजित होने जा रहे देश के सबसे बड़े ड्रोन शो में शामिल होंगे। आज़ादी के अमृत वर्ष के कार्यक्रमों की कड़ी में यह आयोजन 19 दिसंबर की शाम 5 बजे रामगढ़ ताल के सामने स्थित महंत दिग्विजयनाथ पार्क में होगा। स्थान का आप सभी विशेष ध्यान रखें। इस दौरान 750 ड्रोन की रंग बिरंगी आभा में जंग ए आज़ादी की गाथा जीवंत होगी। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ केंद्रीय संस्कृति एवं विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी और प्रदेश सरकार के पर्यटन व संस्कृति मंत्री जयवीर सिंह भी मौजूद रहेंगे। मुख्यमंत्री रविवार की शाम गोरखनाथ मंदिर में दर्शन पूजन के बाद विकास कार्यों की समीक्षा भी कर सकते हैं। रात्रि विश्राम के बाद अगले दिन सोमवार को पार्टी पदाधिकारियों से भी वह मुलाकात कर सकते हैं। निकाय चुनाव के मद्देनजर उनका यह दौरा काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। अब यहाँ पर करना क्या है, देखिए यहाँ पर चाहे फ्रेश बहनें हो अपनी ज्वाइनिंग को लेकर के या प्रोविजनल की बहनें हो, आप सभी लोग मिल करके कल मुख्यमंत्री योगी जी से मुलाकात करने के लिए हर संभव प्रयास करिए। हमारा आप सभी से विनम्र निवेदन है, कल उनसे मुलाकात होने की पूरी उम्मीद रहेगी अगर आप कोशिश करते हैं तो। तो जो भी गोरखपुर की बहनें हो, कल मुख्यमंत्री जी से मुलाकात करने के लिए पूरी कोशिश कर लें आप सभी। और आपस में अगर आप सभी कांटेक्ट ना कर पाएँ, आप यहीं पर कमेंट कर लीजिए, कोई भी एक भैया अपना एक नंबर शेयर कर दें, किसी भी एक भाई का नंबर आप शेयर कर दीजिए ताकि सब लोग उनसे संपर्क करके, या अगर आप किसी ग्रुप में जुड़े हों या फिर आप हमसे आप संपर्क कर लेंगे, हमें आप मैसेज कर लीजिएगा व्हाट्सएप पर, वहाँ से हम बाकी जानकारी बाकी लोगों तक प्रेषित कर देंगे जो भी कल मिलने के लिए जाने वाले हों। फ्रेश और प्रोविजनल सभी लोग प्रयास करिए, सभी से निवेदन है अपने ज्वाइनिंग को लेकर के भी, प्रोविजनल की बहनें अपने आगे की प्रोसेस को लेकर के आप सभी लोग मिल करके कोशिश करिए। और बाकी आगे जो कुछ भी चीज़ें होना है बस वैसा ही हो, हम सभी चाहते हैं, लेकिन अपना प्रयास हमें निरंतर जारी रखना है। और यहीं पर आप सभी को बता दें कि जो कुछ भी चीज़ें हैं हमारे भर्ती में संबंधित, जो भी हमारे भाई बहन, जो भी अभ्यर्थी हो या फिर उनके गार्जियन हो, पेरेंट्स हो, उनके हस्बैंड हो, उनके भाई हो, सभी लोग इस भर्ती को पूरे कराने के लिए हर स्तर से प्रयास कर रहे हैं, सभी लोग मेहनत कर रहे हैं। और किसी के द्वारा भी अगर कोई जानकारी दी जाती है तो कहीं ना कहीं उनकी उम्मीदें उसमें जुड़ी होती हैं।
और उसी के साथ साथ हम सभी की भी उम्मीदें उसमें जुड़ जाती हैं। लेकिन हमारे स्तर से जो कुछ भी चीज़ें अभी भी हैं पूरी तरह से कंफर्म नहीं है, लेकिन हम आपको यहाँ पर कुछ एक्सपेक्टेड चीज़ें बताना चाहते हैं ताकि आप लोग उसी हिसाब से आप आगे की जो भी प्रयास करने की अपनी रणनीति है उसको भी आप लोग समझें। हमें कोशिश करना चाहिए और कोशिश करना क्यों यहाँ पर आवश्यक है। सरकारी कार्य है और इसमें आप देखेंगे एक तरफ सरकार का निर्देश, दूसरी तरफ आयोग, जहाँ पर ईडब्ल्यूएस का प्रकरण, प्रोविजनल विदहेल्ड की फाइलें पड़ी हुई हैं और कंप्लीट फाइल विभाग को नहीं भेजी गई, दूसरी तरफ विभाग के स्तर से ज्वाइनिंग की प्रोसेस होनी है। तो इसमें मुख्यमंत्री जी के निर्देश अगर हो जाए तो ये प्रक्रिया बहुत जल्द, सभी की सभी प्रक्रियाएं बहुत जल्द कंप्लीट हो जानी है। 25 दिसंबर के आसपास अगर 20 तारीख को कोर्ट का ऑर्डर सरकार के पक्ष में आया तो 25 दिसंबर के आसपास या 25 दिसंबर के बाद चुनाव अधिसूचना जारी हो सकती है, आचार संहिता लग सकती है। मतलब 25 दिसंबर तक हमारे पास समय है लगभग, मान के चले आप सभी। और जैसे आप देखेंगे 18 दिसंबर आज भी मुख्यमंत्री जी के द्वारा नियुक्ति पत्र वितरण किया गया है। इसी तरह से आने वाले सप्ताह में आपकी भर्ती में भी नियुक्ति पत्र वितरण किया जा सकता है, लेकिन ये कंफर्म देखिए नहीं है। अभी अभी हमने अपने स्तर से पूरी कोशिश की कि आपको बिल्कुल कंफर्म अगर जानकारी मिल पाए तो वही बताएं हम, लेकिन कंफर्म बिल्कुल चीज़ें पता नहीं चल सकी हैं, लेकिन उम्मीद बहुत ज़्यादा है। फिर भी सरकार है, कब वो आ, उनके प्लान चेंज हो जाए, कब वो प्लान इस वीक से फिर आगे के लिए पोस्टपोन कर दें, क्योंकि हम लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं। ट्विटर कैंपेन भी दो दिन किया गया था लगातार लगातार, और भी लोग अपने स्तर से प्रयास कर रहे हैं। तो इसलिए शासन को पता है कि वे सभी सेलेक्टेड 8,831 बहनें बहुत परेशान हैं अपनी नियुक्ति को लेकर के, ज्वाइनिंग को लेकर के। तो बस ये प्रयास हमारा और आगे थोड़ी देर के लिए और होते रहना चाहिए ताकि ये पूरी तरह से ज्वाइनिंग के रूप में हमारा जो प्रयास है वो परिणत हो सके। और अभी भी आप सभी जानते हैं कि एक बार अगर चुनाव आचार संहिता लग गई तो उसके बाद फिर हो सकता है चुनाव के बाद प्रोसेस करें, कुछ भी नहीं कह सकते हैं। तो यहाँ पर विभाग अपने स्तर से प्रयास कर रहे हैं, सरकार और जो भी देखिए प्रकरण अगर सरकार को करना होगा तो ईडब्ल्यूएस का प्रकरण उनके लिए एक दिन का कार्य है, वहाँ पर चाहे तो वो राहत ले लेंगे, चाहे मैटर ही फाइनल करवा सकते हैं, सब कुछ उनके हाथ में है, गवर्नमेंट के हाथ में है। तो नेक्स्ट वीक में पहली चीज़ तो फ्रेश की नियुक्ति पत्र वितरण समारोह की पूरी उम्मीद है, और सेकंड चीज़ है प्रोविजनल की जो डीबी है उसमें ज़्यादा काम नहीं है। अगर आपसे कोई कह रहा है कि उसमें बहुत ज़्यादा काम बचा है, बहुत समय लग जाएगा, तो हमारे जो अपने स्तर से जो भी चीज़ें हमें पता चली उसके हिसाब से ज़्यादा आपको इसमें समय नहीं लगना है, ज़्यादा काम इसमें नहीं बचा है और आयोग इस कार्य को बहुत जल्दी कर लेंगे। और ये कार्य करने के बाद कोई आपको लिस्ट वगैरह हो सकता है देखने को न मिले, सीधे सीधे आपकी जो फाइल होगी वो आपके विभाग को भेज दी जाएगी। उसमें केवल उन्हीं लोगों की लिस्ट आ सकती है जिनके वहाँ पर फाइल ही हो सकता है कुछ ऐसे कैंडिडेट हों जिनके डीबी न क्लियर हो पाए। हालांकि हमारी तो शुभकामना सभी के साथ है कि आप सभी 1622 और 20 विदहेल्ड की जो बहनें हैं, सिलेक्टेड बहनें, सभी के डीबी क्लियर हो जाए, सभी का मैटर क्लियर हो और आपके पक्ष में और आप सभी की फाइल जो है आगे ज्वाइनिंग के लिए विभाग को भेज दी जाए। तो आप लोग अपने स्तर से कोशिश करिए, सभी लोग विदहेल्ड की बहनें आप लोग भी पूछते रहते हैं, आप लोग भी कोशिश करिए।
तो नेक्स्ट वीक में ये दोनों ही प्रोसेस, चाहे डीबी वाला प्रोसेस हो आयोग के स्तर से या फिर ज्वाइनिंग की प्रोसेस, दोनों ही प्रोसेस होने के चांस बहुत ज़्यादा है, बट कन्फर्म नहीं है अभी भी। शेष आगे की जो भी ऑथेंटिक अपडेट होगी हम आपको बताएंगे। और कल मुख्यमंत्री जी से जो भी बहनें मिलने के लिए जा रही हो, जो लोग भी मिलने के लिए जा रहे हो, प्लीज़ आप लोग संगठित होकर के जरूर जाए, प्रयास करें सभी लोग मिल करके। बाकी हमारे स्तर से आपको कोई भी हेल्प चाहिए होगी आप हमें बताएं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी मीटिंग हो, मुलाकात हो जाए मुख्यमंत्री जी से। धन्यवाद। वीडियो को आप सभी शेयर कर दीजिएगा।